एक ईसाई माँ अपने बच्चे को समझा रही थी कि बेटा, दूसरों की सेवा करना चाहिए। भगवान ने तुम्हें इसीलिए बनाया है कि तुम दूसरों की सेवा करो। बेटा बुद्धिमान था, उसे छोटे से बच्चे ने और छोटे से बच्चे अक्सर ऐसी बात पूछ लेते हैं कि बूढ़े जवाब न दे सकें। उस छोटे बच्चे ने कहा, यह तो मैं समझ गया कि मुझे इसलिए बनाया है कि दूसरों की सेवा करूँ। दूसरों को किस लिए बनाया है? इसका भी उत्तर चाहिए माँ। माँ जरा मुश्किल में पड़ी होगी, अब क्या कहें। अगर कहे दूसरों को इसलिए बनाया है कि तुम सेवा करो तो यह तो बड़ा अन्याय है कि मुझको सेवा करने के लिए बनाया और उनको सेवा करवाने के लिए। यह तो मूल से अन्याय हो गया। अगर माँ यह कहे कि दूसरों को इसलिए बनाया है कि वे तुम्हारी सेवा करें और तुम्हें इसलिए बनाया है कि तुम उनकी सेवा करो तो बेटा कहेगा अपनी अपनी सब कर लें, क्यों फिजूल की झंझट खड़ी करनी। मैं यही कह रहा हूँ, इस दुनिया में बहुत हो चुकी दूसरों की सेवा, कुछ सार हाथ नहीं आया। दूसरों की सेवा के नाम पर बहुत थोते धंधे चल चुके। सेवा के नाम पर सत्ता अधिकारियों ने लोगों का शोषण किया है। जो भी सेवक बनकर आता है, आज नहीं कल सत्ता अधिकारी हो जाता है। जो तुम्हारे पैर दबाने से शुरू करता है, एक दिन तुम्हारी गर्दन दबाएगा। जब तुम्हारे पैर दबाए तभी चेत जाना, अन्यथा पीछे बहुत देर हो जाती है। फिर चेतने से कुछ सार नहीं। क्यों करेगा कोई सेवा तुम्हारी? और सेवा करेगा तो बदला मांगेगा, पुरस्कार चाहेगा। मेरी दीक्षा यही है तुम्हें, अपने आनंद से जियो। इतना ही पर्याप्त होगा कि तुम किसी दूसरे के आनंद में बाधा ना बनो। इतना ही पर्याप्त होगा कि तुम अपने आनंद का नृत्य नाचो और अपना गीत गाओ। शायद तुम्हारे आनंद की तरंग दूसरों को भी लग जाए और वो भी आनंदित हो जाएँ। शायद थोड़ी गुलाल तुमसे उड़े और वे भी लाल हो जाएँ। थोड़ा रंग तुमसे छिटके और वे भी रंग जाएँ। यह दूसरी बात है, तुमने सेवा की ऐसा सोचना मत। कोयल गाती है, तुम क्या सोचते हो कवियों की सेवा कर रही है कि लाख कि लिखो कविताएँ, देखो मैं गा रही हूँ। जागो कवियों, उठो अपने कलमे लिखो कविताएँ, मैं आ गई सेवा करने को फिर। कि पपीहा पुकारता है कि संतों जागो, कि देखो मैं पिए को पुकार रहा हूँ, तुम भी पुकारो, मैं तुम्हारी सेवा करने आ गया। तुम इस जगत में देखते हो कौन किसकी सेवा कर रहा है। कोयल गीत गा रही है अपने आनंद से, पपीहा पुकार रहा है अपने रस में विमुग्ध हो, फूल खिले हैं अपने रस से, चाँद तारे चलते हैं अपनी ऊर्जा से। तुम भी अपने में जियो, मैं तुम्हें सेवक नहीं बनाना चाहता। मेरे पास लोग आ जाते हैं, वे कहते हैं, आप अपने सन्यासियों को क्यों नहीं कहते कि जनता की सेवा करे? क्यों करें? क्यों किसी की कोई सेवा करे? और कितने दिन से सेवा चल रही है? हजारों साल हो गए, लाभ क्या है? मैं नहीं सिखाता सेवा करना, और इसका यह अर्थ नहीं है कि तुम्हें, तुमसे सेवा नहीं होगी। ख्याल समझ लेना, भेद समझ लेना। सेवा तुमसे तभी होगी जब तुम करोगे नहीं, जब तुम अपने आनंद में मग्न हो जाओगे, जब तुम जागोगे और तुम्हारा दिया जलेगा, तब तुमसे सेवा होगी, तुम्हारे बिना किए होगी, तुम्हारी चेष्टा से मुक्ति होगी, तुम्हारा प्रयास नहीं होगा। तुम्हारे भीतर से परमात्मा बहेगा और कुछ घटनाएँ घटेंगी, लेकिन तुम उनके कर्ता नहीं रहोगे, साक्षी मात्र हो जाओगे। ओम शांति।